Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपना staffing chapter कवर करेंगे, यानी कि आज की वीडियो में हम अपने staffing को फुल कवर कर लेंगे। स्टार्ट भी करेंगे तो एंड भी एक ही वीडियो में होने वाला है। सो one shot video है गाइस, अपनी बुक आप निकाल सकते हो और उसमें staffing chapter खोलिए ताकि आपको एक कम समय में पूरा चैप्टर समझने को मिल सके। साथ के साथ आपको टाइम निकालकर अपनी बुक में चैप्टर को ज़रूर पूरी तरीके से रीड करना है, क्योंकि बिजनेस स्टडी में किसी भी लाइन पर केस स्टडी बनकर आ जाती है। अब गाइस सबसे पहले staffing chapter स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपको पता है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें फॉर न्यू मोर वीडियोस। और हाँ, अगर आपको कोई डाउट होता है बिजनेस अकाउंट्स इको में तो आप मेरे से इंस्टाग्राम पर आईडी है tabita massey या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू आप पूछ सकते हो। अब स्टार्ट करते हैं हम अपना चैप्टर जिसका नाम है staffing. So guys staffing chapter को देखकर क्या लग रहा है, क्या है इसमें? सो बेसिकली देखो, स्टाफ जो staffing chapter स्टाफ से मिलकर बना है, यानी कि स्टाफ का इन करना, स्टाफ को इन कर देना staffing कहलाता है। स्टाफ को इन करना staffing है, यानी कि अभी तक आपने मैनेजमेंट में सिर्फ प्लानिंग करी थी, फिर कामों को ऑर्गेनाइज किया, ठीक है, कि क्या-क्या काम है बिजनेस में, परचेज का काम है, प्रोडक्शन का काम है, फाइनेंस का काम है, सेल का काम है, ये हमने ऑर्गेनाइजिंग में किया। अब इसके बाद आता है staffing. Staffing में इनके लिए अब हमें बंदे ढूंढने हैं ताकि जो इन कामों को संभाल सके, तो that is called the staffing. उसके बाद आप डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग कहते हो, करते हो, बट आज हम थर्ड अपना staffing पढ़ेंगे, यानी कि पॉस डीसी में से पॉस में से एस पढ़ने वाले हैं, that is called staffing. So staffing is the staff को इन करना staffing कहलाता है, बट ये डेफिनेशन हम अपने एग्जाम में नहीं लिख सकते ना, राइट। सो staffing का मतलब क्या होता है? Staffing means finding the right people for the right job. इसका मतलब सही आदमी को सही जगह पर काम पर लगाना staffing कहलाता है। अगर आप किसी अनपढ़ व्यक्ति को, या फिर अगर मैं कहूँ परचेज के बंदे को फाइनेंस में बैठा दोगे या फाइनेंस के बंदे को परचेज में बैठा दोगे तो काम नहीं होगा, नहीं होगा ना। परचेज के बंदे को क्या पता फाइनेंस में पीएनएल कैसे बनाना है, बैलेंस शीट कैसे बनानी है, वही फाइनेंस वाले को क्या पता कि आलू गोभी किस भाव चल रहे हैं, राइट, और कैसे वेंडर से डील करी जानी है। तो इसलिए staffing बहुत इंपॉर्टेंट होता है एक बिजनेस को आगे बढ़ाने में, चलाने में और एक बिजनेस की ग्रोथ के लिए। सो staffing में हम सही बंदे को, finding the right people for the right job, इसे staffing कहते हैं गाइस, या putting people for the job, इसे staffing कहा जाता है।
अगर आप थोड़ी भारी भरकम डेफिनेशन लिखना चाहते हो तो staffing के जो प्रोसेस है उसको भी इंक्लूड करके, यानी कि उसको एक सिंक्रोनाइज वे में भी हम डेफिनेशन बना सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे है, staffing is activity related to recruitment, selection and training to people to fulfil the requirement of the enterprise. So staffing में हम रिक्रूटमेंट करते हैं, सिलेक्शन, जो कि अभी मैं आपको इसके प्रोसेस में बताऊंगी, सारा समझाऊंगी। तो सबसे पहले तो ये चीज़ कि staffing का मतलब आपको क्लियर हुआ, finding the right people for the right job, ठीक है, सही बंदे को सही काम पे लगाना staffing है। सेकेंड टॉपिक है गाइस हमारा importance of staffing. आखिर बिजनेस में staffing की नीड है क्यों हमें? तो देखो, staffing इसलिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि बिजनेस का जो गोल होता है, राइट, मशीनें लगाकर पूरा नहीं किया जा सकता, उसके लिए एक अच्छा ह्यूमन रिसोर्स होना ज़रूरी है, यानी कि जो कॉम्पिटेंट आपके एम्प्लॉयज़ हैं वो होने ज़रूरी है, क्योंकि मशीनें अपने आप काम नहीं करती, लैपटॉप अपने आप काम नहीं करता, तो उसके लिए लोगों का सही चुनना बहुत ज़रूरी है, इसलिए staffing इंपॉर्टेंट है। बुक में हमारे पांच टाइप की, अ, पांच, अ, टोटल हमें इसकी इंपॉर्टेंस गिवन है, ठीक है। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंस क्या है, obtaining competent personnel. Proper staffing की वजह से बिजनेस को क्या बेनिफिट मिलता है? बिजनेस को ऑब्टेनिंग कॉम्पिटेंट पर्सोनल, यानी कि उसको एक अच्छे कॉम्पिटेंट जो टाइम के साथ चेंजेस के साथ लड़ सकते हैं ऐसे एम्प्लॉयज मिल पाते हैं। इसलिए staffing प्रॉपर हो तो बिजनेस को ये बेनिफिट होगा कि उसे एम्प्लॉयज अच्छे मिलेंगे। Higher performance, second is higher performance. Business की परफॉर्मेंस क्या हो जाएगी, बढ़ जाए, बढ़ जाएगी, क्योंकि उसके एम्प्लॉयज अच्छे हैं, पढ़े लिखे हैं, काम को अच्छे तरीके से जानते हैं, समझते हैं और करते हैं, राइट। इसके बाद है गाइस थर्ड हमारा कंटिन्यूअस सर्वाइवल एंड ग्रोथ। जब भी हमारे पास स्टाफ प्रॉपर होता है तो बिजनेस सर्वाइव भी करता है एंड ग्रोथ भी कर पाता है। अगर बिजनेस के एम्प्लॉयज ही काम ढंग से ना करेंगे तो ना ही सर्वाइवल होगा बिजनेस का और ना ही आगे बढ़ पाएगा। तो बिजनेस की जो सर्वाइवल एंड ग्रोथ है वो टोटली किस पर डिपेंड होती है, वहाँ के एम्प्लॉयज पर, वहाँ के मैनेजमेंट पर। उसके बाद आता है optimum utilization of human resource. Staffing के की वजह से ही हम अपने ह्यूमन रिसोर्स को, यानी कि जो हमने एम्प्लॉयज़ रखे हैं उनको प्रॉपरली यूटिलाइज कर पाते हैं, क्योंकि हमें पता है ये बंदा कंप्यूटर में अच्छा है तो उससे कंप्यूटर का काम हम काफ़ी हद तक जितना उससे करा सकते हैं कराते हैं। और जो काम हमें पता है कि ये बंदा अगर, अ, कंप्यूटर के अलावा कोई इलेक्ट्रीशियन है, वो इलेक्ट्रीशियन के काम में है, तो हम उससे वो काम कराते हैं। तो इसलिए हम अपने जो भी हमारा एम्प्लॉयज़ है उससे प्रॉपर यूटिलाइज कर पाते हैं। उसके बाद है improve job satisfaction and morale of employees, यानी कि थ्रू द staffing हम अपने एम्प्लॉयज़ का मोराल इंक्रीज करते हैं, क्योंकि उनके मन में एक सेटिस्फेक्शन रहता है कि हम इस काम के लायक हैं और हमें वही काम दिया गया है। अब एक पढ़े लिखे बंदे को अगर आप लेबर क्लास काम में डाल दोगे तो वो नहीं कर पाएगा और इवन उसका जो मोराल है या जॉब सेटिस्फेक्शन है वो ना के बराबर हो जाएगा, राइट। इसलिए staffing जो बिजनेस में होती है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है और उसके बेनिफिट हमें यहाँ पे देखने को मिले। अब समय के साथ साथ गाइस क्योंकि टेक्नोलॉजी चेंज होती है इसलिए staffing प्रॉपर तरीके से होना बहुत ज़रूरी है। पहले क्या होता था, लोगों को बस रख लिया काम पे, आता ही नहीं आता रख लिया, बट अब ऐसा नहीं है। थर्ड हमारा टॉपिक है guys, staffing is a part of HRM. Staffing को एचआरएम यानी कि ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का पार्ट कहा जाता है। तो क्या ये बात सही है? तो सबसे पहले एचआरएम होता क्या है? एचआरएम होता है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, यानी कि ये बिजनेस में बेसिकली एक पूरा का पूरा प्रोसेस, एक वर्क है, एक पूरा डिपार्टमेंट होता है, एचआरडी ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट होता है, ठीक है, जिसके अंदर जिसके अंदर बेसिकली सिर्फ ना सिर्फ staffing आता है बल्कि उससे ज़्यादा भाई हमारे एम्प्लॉयज़ को क्या पेंशन जानी है, उसको ग्रेचुटी कितनी जानी है, उसको क्या-क्या उसको बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, या फिर अगर बिजनेस में कोई लड़ाई हो रही है तो उसको कौन सॉल्व कराएगा, वो सारा काम एचआर डिपार्टमेंट का होता है। सैलरी प्रिपेयर करना सब कुछ एचआर का होता है, ठीक है। तो staffing एचआर सिर्फ एक छोटा सा काम है जो staffing करता है। सो, क्या हम यहाँ पे कह सकते हैं staffing as a part of HRM? Yes, staffing HR का पार्ट है, बट staffing एक उसका एक जस्ट अ पार्ट है, क्योंकि एचआर एक बड़ा प्रोसेस होता है जिसमें बहुत सारे काम होते हैं। इसके बाद है गाइस staffing का प्रोसेस जो कि बहुत इंपॉर्टेंट भी है और काफी इंटरेस्टिंग है। तो सबसे पहले staffing के प्रोसेस में टोटल एट स्टेप्स आते हैं। देखो अभी मैंने आपको यहाँ पर ये बताया था कि ऑर्गेनाइजिंग में हम सबसे पहले कामों को ऑर्गेनाइज करते हैं। तो staffing में क्या करते हैं? staffing में हम पता लगाते हैं सबसे पहला काम estimation of man power requirement, यानी कि हमें कितने लोगों की आवश्यकता है, यानी कि डिपार्टमेंट वाइज हमें कितने लोग चाहिए, ठीक है। इस काम को करने के लिए कितने लोग चाहिए, कि हमें अगर लगता है कि परचेज में तो बहुत काम है तो हमें परचेज में ज़्यादा लोग चाहिए होंगे, फाइनेंस में कम काम है तो फाइनेंस में कम लोग चाहिए होंगे। So that is the estimation of man power requirement. तो हम कामों को देखकर एस्टिमेशन लगाते हैं, उसे staffing का फर्स्ट स्टेप कहा जाता है या staffing की फर्स्ट सीढ़ी कहा जाता है, आप कह सकते हो। अब इसमें दो चीजों का एनालाइज किया जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत बार आता है, workload and work force analysis. Workload में आप कामों को देखते हो, ठीक है, कि हमारे पास कितने काम हैं और कितने लोग अवेलेबल हैं या कितने लोग अभी हमें रखने बाकी हैं। तो वर्कलोड एनालिसिस जो होता है वो basically number and type of human resource necessary for the performance of various job, वो हम पता लगाते हैं। वर्कफोर्स में हम लोगों को देखते हैं कि क्या हमारे बिजनेस में अंडर स्टाफ तो नहीं है हम, यानी कि हमें 20 लोगों की आवश्यकता है, हम 18 या 17 पे काम तो नहीं कर रहे, काम नहीं हो पाएगा फिर। या फिर हम देखते हैं कि कहीं एक्सेस स्टाफ तो नहीं है, ओवर staffing तो नहीं है कि भैया बंदे तो 20 चाहिए लेकिन हमने तो रख रखे हैं 30 लोग, एक्स्ट्रा सैलरी जा रही है 10 लोगों की, काम भी नहीं होगा ढंग से ज़्यादा लोगों में, क्योंकि हर एक बंदे को उनके पास बहुत थोड़ा थोड़ा स्मॉल अमाउंट ऑफ वर्क होगा। अब ऐसे केस में हम लोग यहाँ पे वर्क फोर्स को एनालाइज करते हैं कि हमारे पास कितने ह्यूमन रिसोर्स अवेलेबल हैं और उसमें कहीं ओवर या अंडर staffing तो नहीं है। और यहाँ पे हम वर्कलोड के साथ, काम के साथ हम बंदों को देखते हैं कि हमारे पास कितने लोगों की हमें नीड है, ज़रूरत है, किस काम को कौन कर सकता है, कितने लोग चाहिए होंगे, तो वो वर्कलोड में पता चलता है, है या नहीं है, ज़्यादा है कम है, वो वर्क फोर्स में पता चलता है। तो ये सबसे पहला estimation of man power requirement आता है। सेकेंड है गाइस हमारे इसमें रिक्रूटमेंट। थक तो नहीं रहे, थक तो नहीं गए? देखो फर्स्ट टाइम है गाइस जिसमें मैं इतनी लंबी वीडियो बना रही हूँ, अदरवाइज हमेशा शॉर्ट वीडियो बनाती हूँ। सो आई होप आप लोगों का इंटरेस्ट बना रहे, सीखो चीज़ों को साथ में मेरे साथ। होप सो जल्दी ही लाइव क्लासेस भी लूँगी आपकी इन्हीं चीज़ों को समझाने के लिए। अब इसके बाद गाइस जो सेकंड स्टेप होता है वो होता है रिक्रूटमेंट। अब आपने यहाँ पे पता लगा लिया कि हमें कितने लोगों की आवश्यकता है, अब उन लोगों को ढूंढना रिक्रूटमेंट कहलाता है। बेसिकली रिक्रूटमेंट की अगर आप डेफिनेशन देखोगे, recruitment is the process of searching for prospective employees and stimulating them to apply for job in the organisation. आप ढूंढते हो प्रोस्पेक्टिव कैंडिडेट्स को जो आपकी कंपनी में अप्लाई कर सकते हैं एंड आप उन्हें स्टिमुलेट करते हो, ललचाते हो कि आओ हमारी कंपनी में सीवी भेजो ताकि हम आपको चूज करें। क्या कैसे ललचाया जाता है? आप अगर कोई जॉब का एडवर्टाइजमेंट देखते हो तो कैसे आप देखते हो? उसका सैलरी पैकेज देख के एक तो वो चाहते हैं कि यार काफ़ी अच्छा सैलरी पैकेज है, चलो यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। छुट्टियाँ देखते हैं और अदर बेनिफिट्स देखते हैं, राइट। सो रिक्रूटमेंट जो होता है ना, उसमें हम अपने एम्प्लॉयज़ को ढूंढते हैं कि भैया हमें ये ये बंदा चाहिए, हमें कंप्यूटर ऑपरेटर चाहिए, हमें इंजीनियर चाहिए, हमें जनरल मैनेजर चाहिए। ये सब चीज़ें हम recruitment, that is the second step. First में हमने पता लगाया, सेकंड में अब हम उन्हें ढूंढ रहे हैं, ठीक है। तो ढूंढना एक पॉजिटिव स्टेप कहलाता है, पॉजिटिव प्रोसेस होता है, क्योंकि यहाँ पर हमें पूल ऑफ कैंडिडेट्स मिलते हैं, यानी कि बहुत सारे कैंडिडेट्स अपना रिज्यूम हमें भेजते हैं, राइट, सीवी जिसे हम बोलते हैं। इसके बाद थर्ड स्टेप जो आता है गाइस वो होता है सिलेक्शन। क्या होता है सिलेक्शन? staffing के प्रोसेस में जो सिलेक्शन है वो एक नेगेटिव स्टेप कहलाया जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जब रिक्रूटमेंट में हमारे पास 100 लोग आकर खड़े हुए थे, अब सिलेक्शन के समय पर हम इन सारे लोगों में से सिर्फ 2 या 4 बंदों को सेलेक्ट करेंगे। तो जो इतनी भीड़ थी वो अब कम हो जाएगी। इसलिए सिलेक्शन को एक नेगेटिव प्रोसेस कहा जाता है। Selection is the process of identify and choosing the best person out of a number of prospective candidate for a job. यानी कि सिलेक्शन क्या होता है जिसमें हम आइडेंटिफाई करते हैं और चूज करते हैं बेस्ट पर्सन को, क्योंकि दस लोग अगर इंटरव्यू देने आए हैं तो दस को तो नहीं रख सकते, इसलिए हम बेस्ट पर्सन को सिलेक्ट करते हैं। ठीक है, उसके बाद गाइस फोर्थ स्टेप होता है हमारा placement and orientation. Placement and orientation क्या होता है? बेसिकली प्लेसमेंट एंड ओरिएंटेशन होता है कि आपने जिन बंदों को रखा है ना, अब उनको उनकी जॉब पर भेजना, और ओरिएंटेशन का मतलब होता है उनका इंट्रोडक्शन करा इंट्रोडक्शन कराना विद दी एग्जिस्टिंग जो आपके एम्प्लॉयज हैं उनके साथ। That is called the orientation. यानी कि हम इंट्रोडक्शन कराते हैं ना, अरे ये बंदा हमने चूज किया है, देखो ये बंदा हमारे अब नया जीएम कहलाएगा, तो जो पहले के बंदे बैठे होते हैं वो उससे मिलते हैं कि ठीक है मैं परचेज मैनेजर हूँ, अच्छा मैं सेल्स मैनेजर हूँ। That is the orientation. और प्लेसमेंट क्या होता है, उसको उसकी जॉब पोजीशन बता देना कि भैया आपकी ये जॉब पोजीशन है, ये आपकी चेयर रही, ये आपका कैबिन रहा, अब आपको यहाँ बैठ के काम करना है। So placement refers to employee occupying the position और post for which the person has been selected. ठीक है, सो हमने अभी क्या किया, सेलेक्ट करने के बाद उसको उसकी जॉब, उसकी गद्दी उसके हाथ में दे दी। अब उसके बाद उसकी बात आती है training and development की, यानी कि जो भी हमारे एम्प्लॉयज हम चुनते हैं उनको अब हमें training and development कराना है। अब ट्रेनिंग का मतलब होता है गाइस कि वो जो काम कर सीख कर आया है उसके स्किल को और ज़्यादा इम्प्रूव करना, उससे वो काम करा कर देखना, उसको दो चार टास्क देना ताकि वो उस काम को करने में और ज़्यादा एफिशिएंट हो जाए, कम समय में करे और अच्छी तरीके से करे। That is called training. And development क्या होता है? डेवलपमेंट होता है उसको उसके साथ साथ और ज़्यादा कुछ सिखाना सिखाना यानी कि और नए स्किल्स उसमें डेवलप करना इज डेवलपमेंट. ओवरऑल जब हमारी पर्सनालिटी चीज़ों को और चीज़ों को सीखती है तो उसे डेवलपमेंट कहते हैं, जबकि ट्रेनिंग जो काम हम सीख कर आए होते हैं उसी को अच्छे तरीके से करना ट्रेनिंग कहलाता है। सो ट्रेनिंग जो होता है एक जॉब ओरिएंटेड प्रोसेस है, जबकि डेवलपमेंट एक करियर ओरिएंटेड है। अब मेरे को अगर पहले सिर्फ एक काम आता था, अब चार आने लगा, that is called development, right. So development की वजह से ओवरऑल ग्रोथ होती है एम्प्लॉयज़ की, जबकि ट्रेनिंग की वजह से जो एम्प्लॉय है वो बस उस काम को बेटर कर पाता है। ठीक है, इसके बाद आता है हमारा sixth performance appraisal. Performance appraisal क्या होता है guys? Fifth training and development था, सिक्स्थ परफॉर्मेंस अप्रेजल। ठीक है, इसमें क्या होता है, इसमें बेसिकली वो उस आ, मतलब उसके हम काम को इवेल्युएट करते हैं कि जो हमने इसको काम के लिए training development दी थी, कराई थी, अब उसने ये काम डेढ़ महीना दो महीना कर लिया, तो चलो अब हम इसकी परफॉर्मेंस को इवेल्युएट करें कि आखिर बंदा काम कर कैसा रहा है, ठीक है। That is called performance appraisal, means evaluating an employee current और a past performance as against the certain predetermined standard. हमने देखा था, हमने सोचा था ये बंदा इतना तो काम कर लेगा, ये बिजनेस को मैनेज कर लेगा, तो क्या वो उतना कर पा रहा है? That is called performance appraisal, जहाँ पे आप उसके स्टैंडर्ड्स को उसकी एक्चुअल परफॉर्मेंस के साथ कंपेयर करते हो। मे बी एक्चुअल परफॉर्मेंस कम हो सकती है, अच्छी हो सकती है, ज़्यादा हो सकती है या बराबर हो सकती है। That is called performance appraisal. ये सिक्स के बाद अब हम आते हैं नेक्स्ट पर, जहाँ पर हम उसका प्रमोशन एंड करियर प्लानिंग की बात करते हैं। थोड़ा सा ये बिजनेस में आप कह सकते हो कि एम्प्लॉयज़ के लिए अच्छी बात हो जाती है कि अब उसको यहाँ पर staffing में हम उसके प्रमोशन को लेकर बात कर रहे होते हैं कि भैया तेरा काम अच्छा रहा, चलो अब तेरे को हायर पोजीशन पर या फिर तेरा और इंक्रीमेंट किया जा सकता है। So that is determined in the promotion and career planning, या फिर हम इधर उसे और जॉब अपॉर्चुनिटीज़ देते हैं और प्रोजेक्ट्स को देते हैं कि भाई ये काम कर सकता है, इसको चलो अभी तक हम इंडिया का ही काम दे रहे थे, अब हम इसे फॉरेन का काम भी दे सकते हैं। So that is promotion and career planning. तो प्रमोशन इज द पोजीशन, उसके इंक्रीज कर देना, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ा देना प्रमोशन कहलाता है। एंड करियर प्लानिंग में हमें, हम उसे डिफरेंट डिफरेंट अदर क्या कर सकते हैं, प्रोजेक्ट्स दे सकते हैं। सो, ये हमारा सेवेंथ नंबर पर आता है staffing में। जब हम उसकी परफॉर्मेंस को कैलकुलेट कर लेते हैं उसके बाद हम उसको ये ये डिफरेंट ऑप्शंस हम उसको देते हैं, मतलब हम उसको, उसको नहीं कहते कि तू चूज कर, हम उसको, उसको ये चीज़ अलॉट करते हैं। उसके बाद आता है गाइज लास्ट कंपेंसेशन। कंपेंसेशन क्या होता है, जिसमें बेसिकली डिसाइड किया जाता है क्या रिवॉर्ड एंड सैलरी एम्प्लॉयज़ को दी जाएगी, ठीक है, जिसमें उसका सारा का सारा पैसा मिलने की बात होती है, चाहे उसका बेसिक सैलरी है, उसको कौन कौन से अलाउंसेस मिलेंगे, सारी चीज़ें डिसाइड होती है हमारे कंपेंसेशन में, बोनस कितना होगा, सब कुछ कंपेंसेशन में डिसाइड होता है। सो कंपेंसेशन जो बेसिकली आप जो फाइनेंशियली पैसा देते हो, सैलरी देते हो, जिसे हम कहते हैं सैलरी, दो तरीके से एम्प्लॉयज़ को दी जाती है। टाइम बेस्ड वेज, यानी कि आपने जितने घंटे काम कराया उस हिसाब से आप सैलरी देते हो। किसी को आ, क्या कहते हैं डे वाइज मिलती है, किसी को वीकली मिलती है, किसी को मंथली मिलती है। वहीं परफॉर्मेंस बेस्ड वेज क्या होती है, आपने 100 यूनिट बनाई तो 100 यूनिट के पैसे मिलेंगे, 150 यूनिट बनाई तो 150, that is the performance based wage. So ये आठ स्टेप आते हैं गाइस हमारे staffing के प्रोसेस में। तो सबसे पहला हम लोग एक बार दोबारा से एक बार इसे रिकॉल करते हैं, estimation of man power requirement. सबसे पहले हम अपना लोगों का पता लगाते हैं कि कितने लोगों की हमें नीड है, रिक्रूटमेंट करते हैं, यानी कि एडवर्टाइजमेंट के थ्रू वो जब हमारी कंपनी में अप्लाई करते हैं।
फिर हम उन्हें सिलेक्ट करते हैं। सिलेक्ट करने के बाद प्लेसमेंट एंड ओरिएंटेशन, उनको जॉब पे बैठा देना, उनको training and development देना, ट्रेनिंग कराना उनकी, उसके बाद उनके परफॉर्मेंस को कैलकुलेट करना, promotion and career planning, then compensation. तो ये आठ स्टेप होते हैं हमारे किसके staffing के प्रोसेस के। आई होप आप लोगों को क्लियर हुए होंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं। सो गाइज अब हम स्टार्ट करते हैं सोर्सेज ऑफ recruitment, यानी कि बिजनेस में किस तरीके से हम जॉब पोजीशन को फिल करते हैं। So there are two types of source, internal and second is external. यानी कि अगर हमारे जॉब में कोई पोजीशन खाली पड़ी है, हमारे बिजनेस में कोई पोजीशन है, जॉब पोजीशन जो खाली पड़ी है, तो अब हम उसे कैसे फिल कर सकते हैं, कैसे वहाँ पे लोगों को लगाएं। तो दो सोर्स है, इंटरनल एंड एक्सटर्नल। इंटरनल यानी कि बिजनेस के अंदर से ही हमें कोई बंदा चूज करना होता है। तो बिजनेस के अंदर या तो हम ट्रांसफर कर सकते हैं किसी का, या फिर हम सेकंड प्रमोशन कर सकते हैं। अब इसे समझना, ट्रांसफर क्या होता है और प्रमोशन और दोनों में क्या डिफरेंस है। देखो, ट्रांसफर होता है कि एक हमारे नॉर्थ दिल्ली में ऑफिस है कंपनी का, और सेम कंपनी का ऑफिस साउथ दिल्ली में भी है और वेस्ट दिल्ली में भी है, ठीक है। और यहाँ पे कोई एक पर्सन है, लेट सपोज सेल्स एग्जीक्यूटिव कोई बंदा है, वो जॉब छोड़ के चला गया, तो अब वो चाहे तो साउथ दिल्ली से या फिर नॉर्थ दिल्ली से इस जॉब पोजीशन में उस पर्सन को भेज सकते हैं, यानी कि साउथ दिल्ली का सेल्स एग्जीक्यूटिव यहाँ पर काम करने लग गया, तो इसे हम ट्रांसफर कहेंगे क्योंकि वो सेम पोजीशन पर जाकर काम कर रहा है। इसमें ना तो उसकी कोई सैलरी इंक्रीज होती, ना ही कोई रिस्पॉन्सिबिलिटीज इंक्रीज होती है। अब प्रमोशन क्या हुआ होगा, प्रमोशन होगा गाइस, जैसे ये सेल्स एग्जीक्यूटिव छोड़ के गया और हमने वेस्ट दिल्ली में ही सेल्स असिस्टेंट था जो इस सेल्स एग्जीक्यूटिव के नीचे काम करता था, ठीक है। तो अब हमने इस असिस्टेंट को एग्जीक्यूटिव की जॉब पोजीशन दे दी, यानी कि उसको हायर पोजीशन पर बैठा दिया, तो इसे हम प्रमोशन कहते हैं। और प्रमोशन के केस में हमारा सैलरी पैकेज भी इंक्रीज होता है, साथ के साथ अदर बेनिफिट्स भी मिलते हैं और रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी इंक्रीज होती है। ऐसे केस में हमारे एम्प्लॉयज़ जो है वो मोटिवेट रहते हैं कि भैया हमें आ, हमारे प्रमोशन होने के चांसेस हैं, ठीक है, तो उनका मोराल जो है वो आ, हमेशा बढ़ा रहता है। ये तो था इंटरनल के दो तरीके, ठीक है। अब बिजनेस में इंटरनल सोर्स ऑफ recruitment के फायदे भी है, नुकसान भी है। क्यों बिजनेस करता है? देखो, एक तो सबसे बड़ी बात है सस्ते में हो रहा है, कोई पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं हो रही कि एडवर्टाइजमेंट दे, ये सब करे। दूसरा, हमारे एम्प्लॉयज मोटिवेट रहते हैं। थर्ड, एक बहुत सिंप्लीफाइड प्रोसेस होता है ये, इसमें ना ही हमें सिलेक्शन की ज़रूरत है, ना ही सिलेक्शन के केस में जो प्रोसेस के स्टेप्स हैं कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, मेडिकल टेस्ट लेने की ज़रूरत नहीं है, उसका कोई और टेस्ट लेने की ज़रूरत नहीं है, तो पैसा बच रहा है। एडजस्टमेंट ऑफ सरप्लस स्टाफ, हमारे पास अगर कोई सरप्लस स्टाफ है वो भी एडजस्ट हो जाता है। इसके साथ साथ टूल ऑफ ट्रेनिंग, एक तरीके से उसको ट्रेनिंग भी मिल जाती है, ठीक है।
अब ये तो था हमारा इंटरनल सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट के बेनिफिट्स। अब इसके बाद है इसके नुकसान क्या है। देखो सबसे पहला नुकसान ये है कि ये एक इनकम्प्लीट सोर्स है। इनकम्प्लीट सोर्स क्यों है गाइस? हमारा असिस्टेंट इतना ज़्यादा सीखा हुआ नहीं था, लेकिन हमने फिर भी उसे हायर पोजीशन दे दी। तो आपके पास ऐसा नहीं होता कि भैया आपकी सारी पोजीशन प्रॉपर तरीके से फुलफिल हो सकती है। कई बार हमें हायर पोजीशन के लिए हायर नीड की क्वालिफिकेशन ज़रूरत होती है। सो एक इनकम्प्लीट सोर्स है। उसके बाद हमारे एम्प्लॉयज़ जो है वो थोड़े लेथर्जेटिक हो जाते हैं, यानी कि आलसी किस्म के हो जाते हैं कि भैया हम काम करें ना करें, हमें तो बिजनेस में ही रहना है और प्रमोशन तो हमारा अगले पाँच साल के अंदर हो ही जाएगा, तो वो वाली भावना आ जाती है। उसके बाद spirit of competition hampered, competition की भावना नहीं रहती। वो क्यों नहीं रहती? उन्हें पता है कि हमारा कोई बाहर से कम्पीट करने हमें आ ही नहीं रहा। मे रिड्यूस द प्रोडक्टिविटी, और उसका इफेक्ट सीधा का सीधा प्रोडक्टिविटी पे पड़ता है। इसके साथ साथ हमारे पास जो फ्रेश टैलेंट है वो कम हो जाता है, क्योंकि हम लोग इंटरनली जो एम्प्लॉय एग्जिस्टिंग है सिर्फ उन्हें ही जॉब पोजीशन में भेज रहे हैं। अब ये था इंटरनल। एक्सटर्नल कौन कौन से होते हैं गाइस? तो जैसे इंटरनल बस दो थे, एक्सटर्नल आपके दस है, ठीक है। सो एक्सटर्नल में सबसे पहला आता है हमारा कैंपस रिक्रूटमेंट। कैंपस रिक्रूटमेंट क्या होता है, आपने देखा होगा बहुत सारे इंजीनियरिंग कॉलेज है, मैनेजमेंट के इंस्टीट्यूट है, वहाँ पर जो फाइनल ईयर का एग्जाम दे रहे होते हैं ना स्टूडेंट, कंपनीज आती हैं उन फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स का इंटरव्यू लेती है और उन्हें वहीं पर सिलेक्ट कर लेती है कि आफ्टर एग्जाम आप हमारी कंपनी ज्वाइन कर सकते हो। That is called campus recruitment. Company आखिर ऐसा करती क्यों है? क्योंकि उन्हें फ्रेश टैलेंट मिलता है, उनको पता है कि भैया बच्चे पढ़े लिखे हैं और फ्रेश टैलेंट है, फ्रेश टैलेंट की आज के टाइम में बहुत अहमियत है, ठीक है। इसके साथ साथ सेकंड है हमारा placement agency and management consultant. ये क्या होता है, बहुत सारी पर्टिकुलरली प्लेसमेंट एजेंसीज बनी हुई हैं जो काम ही रिक्रूटमेंट का करती है। अब अगर हमारी कंपनी को सपोज करो जनरल मैनेजर की नीड है, हम एजेंसी को फ़ोन करेंगे, एजेंसी के पास अराउंड बीस, तीस, चालीस, पचास रिज्यूम्स रखे होंगे, वो हमें फॉरवर्ड कर देंगे या उन जनरल मैनेजर्स को हमारे पास भेज देंगे, हम इंटरव्यू लेके आराम से चूज़ कर सकते हैं। सो यहाँ पर कंपनी का काम जो होता है वो सिंप्लीफाई हो जाता है और उसको एक वाइड चॉइस मिलती है। ऑफ कोर्स प्लेसमेंट एजेंसी ये काम फ्री में नहीं करेगी, पैसा लेगी। थर्ड होता है गाइस हमारा एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज। एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज भी पर्टिकुलरली इसीलिए बनाया गया था जहाँ पर जो लोग होते हैं वो अपने सीवीज को वहाँ पे दे देते हैं कि भैया हमारी, हमारा ये डेटा है, आप रखो, जब भी नौकरी आएगी तो कंपनी वहाँ पे आती है, नौकरी देखती है कि हमें इस पोजीशन का पर्सन चाहिए, उसका सीवी चेक किया जाता है और उसको हायर कर लिया जाता है। बट जनरली ये अनस्किल्ड वर्कर के लिए काम करता है। गवर्नमेंट की एक पहल थी बट ये अप टू डेट नहीं है इतना, इसलिए इतना ज़्यादा नोन में नहीं है हमारा एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज।
ठीक है, इसके बाद होता है हमारा एडवर्टाइजमेंट। इससे तो आप सारे ही वाकिफ हो गए। एडवर्टाइजमेंट जो कि हम न्यूज़पेपर, मैगजीन्स इसमें देते हैं, तो न्यूज़पेपर में तो आपको पता ही है पूरा का पूरा एक पेज होता है जो जॉब पोजीशन से ही आ, वो होता है, भरा हुआ होता है कि यहाँ पे आवश्यकता है, ये आवश्यकता है, वो आवश्यकता है। तो वो एडवर्टाइजमेंट है, वहाँ पर कंपनी को एक वाइड चॉइस मिलती है क्योंकि बहुत सारे लोग अप्लाई करते हैं। इसके साथ ही बुक में एक दे रखा है एडवर्टाइजमेंट ऑन टीवी, यानी कि टेलीविज़न। तो ये हाल ही में फेमस हुआ है, हालांकि मैं टीवी देखती नहीं, बट टीवी पर भी नीचे कई बार होता है कि आपके एडवर्टाइजमेंट आ जाती है कि इस कंपनी में इस चीज़ की रिक्रूटमेंट हो रही है। इसके साथ होता है गाइस डायरेक्ट रिक्रूटमेंट। ये वाले जो हैं ये काफ़ी एग्जाम में आते हैं। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट क्या होता है कि कंपनी नोटिस बोर्ड पर एक नोटिस प्लेस कर देती है कि भाई आपने भी देखा होगा कि बहुत सारे दुकानों के बाहर जब हम जा रहे होते हैं तो लिखा होता है कि भाई हेल्पर की आवश्यकता है, है ना, दैट इज़ दी नोटिस, है ना, नोटिस पर उन्होंने लगा दिया या एक पेज पर लिखकर लगा दिया, तो इसे हम डायरेक्ट रिक्रूटमेंट कहते हैं क्योंकि इस केस में कंपनी को कोई भी पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है और वो डायरेक्टली उस एम्प्लॉय से कांटेक्ट में आ जाती है। जिसको भी लगता है कि भैया मैं यहाँ नौकरी कर सकता हूँ, एक हेल्पर की आवश्यकता है, वो वहाँ जाके ज्वाइन कर लेता है। ऐसा आपको पता है छोटी पोजीशंस के लिए ही होता है, अगर जी एम के लिए ऐसा लिखा हो या फिर असिस्टेंट मैनेजर या मैनेजर के लिए नहीं लिखते, तो जो हमारे दूसरे रैंक होते हैं अनस्किल्ड वर्कर्स के, उन्हीं के लिए लगाया जाता है। इसके बाद आता है लेबर कॉन्ट्रैक्टर। ये एक वो बंदा होता है गाइस जो बिजनेस में रहता है, उस कंपनी में काम करता है, लेकिन वो ना सबके साथ फ़ोन पर रिलेशन मेंटेन करके चलता है कि भाई हाँ भाई तेरे को कभी नौकरी की ज़रूरत होगी ना मैं बताऊंगा, तेरे को कभी ज़रूरत होगी मैं बताऊंगा, मेरे कॉन्टैक्ट में रहना, मेरे कॉन्टैक्ट में। That is the labour contractor. तो कंपनी को जब भी नीड होती है कंपनी उसको बोलती है अरे चार पांच बंदे भेज दो, वो बता भी देता है, तो उसे बोलते हैं लेबर कॉन्ट्रैक्टर, ठीक है। उसके बाद होता है casual callers. Casual callers exam में बहुत बार पूछा जाता है और इसमें अगेन बच्चे बहुत सी गलतियां भी करते हैं। देखो कैजुअल कॉलर कौन होते हैं, जिसमें कंपनी जो है कई बार जॉब पोजीशन फिल करते समय बहुत सारे जो है सीवीज आ जाते हैं, तो कंपनी उन्हें फाड़ के फेंकती नहीं है, कंपनी उसका डेटा मेंटेन कर देती है। और जब भी कंपनी को बाद में जॉब पोजीशन के लिए कोई भी पर्सन की नीड होती है, कंपनी उन सीवीज को चेक करती है और उस पर्सन को कॉल करके बुला लेती है, तो उसे हम कैजुअल कॉलर कहते हैं। तो कंपनी एक बेसिकली डेटा मेंटेन करके चलती है सीवीज का। इसके बाद आता है रिकमेंडेशन ऑफ एम्प्लॉयज़। ये तो आप सबको पता होगा। जैसे अगर मैं कंपनी में काम करती हूँ और मैं अपनी मासी की लड़की हो गई या चाची की लड़की हो गई, उसको फ़ोन करूँगी कि भाई मेरी कंपनी में जॉब पोजीशन खाली है, आ जा, ठीक है। और मैंने मैनेजर से बात कर ली कि ठीक है मैं अपनी बहन को लगा रही हूँ, तो that is recommendation of employee. जब हम अपने रिलेटिव, अपने फ्रेंड्स को कंपनी में लगाते हैं, बिजनेस में इन्वॉल्व करते हैं। उसके बाद आता है last web publishing. Web publishing आज के टाइम में बहुत ही फेमस है, आपको बहुत सारे वेबसाइट्स मिल जाएंगे जहां पर पर्टिकुलरली जॉब डिस्प्ले होती है, जैसे Naukri dot com, Times job dot com etcetera. तो गाइज ये टोटल टेन सोर्सेज थे आउटसोर्स के।
यानी कि एक्सटर्नल सोर्सेज जहाँ से हम एम्प्लॉयज़ को हायर कर सकते हैं। अब जब भी हम बाहर से हायर करते हैं तो हमें क्या बेनिफिट है? क्वालिफाइड एम्प्लॉयज़ हमें हायर करने को मिलते हैं, फ्रेश टैलेंट आता है बिजनेस में, कॉम्पिटिटिव स्पिरिट रहती है, भैया हम अच्छा काम नहीं करेंगे बाहर से ही किसी को हायर कर लेंगे। वाइडर चॉइस रहती है कंपनी के सामने कि ये नहीं तो ये, ये नहीं तो ये, देयर आर मेनी पीपल, लेकिन इंटरनल में नहीं रहती। उसके बाद है लिमिटेशन। इसकी क्या कमी है गाइस? देखो, एक तो ये लेंथी प्रोसेस है बहुत ज़्यादा, ठीक है। आपके जो एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज़ है उसमें डिससेटिस्फेक्शन रहता है कि भाई अगर मैनेजर की पोजीशन खाली है तो ये हमें प्रमोट नहीं करेंगे, ये बाहर से ही चूज़ करेंगे, तो एक डिससेटिस्फेक्शन रहता है। इसके बाद एक ये कॉस्टली प्रोसेस है, यानी कि महंगा प्रोसेस पड़ता है। सो, ये था staffing का सोर्सेज ऑफ recruitment. अब हम बढ़ते हैं गाइस process of selection. जैसे हमने प्रोसेस आपका staffing का पढ़ा था, ऐसे ही सिलेक्शन का भी पूरा का पूरा प्रोसेस है। सेम जैसे staffing में आठ स्टेप्स है, इसमें भी आठ स्टेप्स है, लेकिन उससे कई ज़्यादा चीज़ें हैं, यानी कि staffing से काफ़ी सारी ज़्यादा चीज़ें हैं जो हमें process of selection में देखने को मिलती है। यानी कि staffing का जो थर्ड स्टेप होता है सेलेक्ट करना, यानी कि बेस्ट एम्प्लॉय को सिलेक्ट कर लेना सिलेक्शन कहलाता है। लेकिन उसके अंदर का पूरा प्रोसेस है, यानी कि सेलेक्ट सिर्फ ऐसे ही नहीं कर लिया जाता, कैसे किया जाता है तो उसका फर्स्ट सिलेक्शन का होता है guys preliminary screening. Preliminary screening क्या होता है कि यानी कि जब भी कंपनी क्या करती है स्टार्ट, स्टार्ट, मतलब स्टार्टिंग में जैसे एम्प्लॉयज़ आते हैं तो बहुत सारे एम्प्लॉयज़ ऐसे होते हैं जो अननेसेसरी बस सीवी अपलोड कर देते हैं बिना जाने कि भाई एक्सपीरियंस उन्होंने दस साल मांगा है, हमारे पास तो सिर्फ तीन साल या चार साल का है, तो कंपनी ऐसे डाटा को स्टार्टिंग में ही रिजेक्ट कर देती है, ठीक है। तो जब भी सिलेक्ट करने हम बैठते हैं तो सबसे पहले ऐसे डाटा को, ऐसे सीवीज को फर्स्ट उसमें ही रिजेक्ट कर दिया जाता है जो अनफिट होते हैं, तो उसे हम प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग कहते हैं, ठीक है। एलिमिनेट दी अनक्वालिफाइड और अनफिट जॉब सीकर, ठीक है। उसके बाद हमने देख लिया कि एक्चुअल में प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग में हमारे पास 200 सीवी आए थे, लेकिन 200 सीवीज में से सिर्फ 150 ही आगे बढ़ सकते हैं, 50 तो अनक्वालिफाइड थे, यानी कि 50 में कोई बात ही नहीं थी कि उन्होंने कोई और लाइन के थे और इस लाइन में अप्लाई कर दिया, यानी कि वो इस हमारे बिजनेस लाइन से अनरिलेटेड थे। अब कंपनी क्या करेगी, जो ये 150 हैं इनका सिलेक्शन टेस्ट लेगी। सिलेक्शन टेस्ट लेगी। टेस्ट कैसे होता है गाइस? टेस्ट इसका कोई आसान नहीं होता, टेस्ट भी बहुत टाइप के होते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ टेस्ट कौन से होते हैं। फर्स्ट होता है इनका ट्रेड टेस्ट। कौन सा होता है?
Trade test. Trade test में ये क्या करते हैं, जो उस कम, जो एम्प्लॉय है उसका जो एग्जिस्टिंग स्किल है, जो उसने बोला है कि भैया मुझे ये काम आता है, उससे रिलेटेड उसका टेस्ट होता है, वेदर द प्रैक्टिकल या फिर उसका थियोरेटिकल। उसके बाद उसका एप्टीट्यूड टेस्ट होता है। एप्टीट्यूड टेस्ट बेसिकली उसकी लर्निंग स्किल को, उसके पोटेंशियल को जानने के लिए किया जाता है। थर्ड होता है पर्सनालिटी टेस्ट। पर्सनालिटी टेस्ट उसके इमोशंस को, उसके रिएक्शन को नोट करने के लिए ये टेस्ट लिया जाता है। उसके बाद होता है इंटेलिजेंस टेस्ट, जो उसके आईक्यू लेवल को चेक करने के लिए कि वो कितना इंटेलिजेंट है, कितने हार्ड क्वेश्चन सॉल्व कर सकता है, उसके लिए लिया जाता है। उसके बाद होता है इंटरेस्ट टेस्ट। इंटरेस्ट टेस्ट होता है जो बेसिकली उसका जो इंटरेस्ट है वो किस लाइन में है उस चीज़ को जानने के लिए लिया जाता है, क्योंकि हर एक एम्प्लॉय का अपना एक अलग इंटरेस्ट होता है हर एक चीज़ में, ठीक है। सो ये टोटल पांच टाइप के टेस्ट होते हैं। ट्रेड, ठीक है, ट्रेड टेस्ट जो बेसिकली उसके ही एक्चुअल नॉलेज को चेक करने के लिए लिया जाता है। उसके बाद सेकंड होता है हमारा एप्टीट्यूड, जो न्यू स्किल के लिए होता है, यानी कि उससे बाहर अगर हम निकले। पर्सनालिटी हमारे इमोशन को चेक करने के लिए, इंटेलिजेंस दिमाग को चेक करने के लिए, इंटरेस्ट हमारे इंटरेस्ट के लिए पता लगाने के लिए, ठीक है। तो ये टेस्ट में अब जो बंदा पास होता है तो वो अब जाता है फाइनली एम्प्लॉयमेंट इंटरव्यू में, जहाँ पे उसे डायरेक्टली बैठ के बात करी जाती है, उसके साथ डायरेक्ट कांटेक्ट रिलेशन बनाए जाते हैं। और जब हमें लगता है कि हाँ इंटरव्यूअर सेटिस्फाइड है इंटरव्यू से कि ठीक है ये बंदा ठीक है, तब उसे आगे भेजा जाता है। तो नेक्स्ट जब उसका ये हो जाता है, मतलब आमने सामने उसकी कन्वर्सेशन हो जाती है, उसका पूरा चेक कर लिया जाता है, तो अब हम चेक करते हैं background and reference check. So guys ये फोर्थ नंबर पे आता है बैकग्राउंड एंड रेफरेंस चेक, जिसमें उसकी सारी इन्फॉर्मेशन चेक करी जाती है कि वो कहाँ से आया है, किसके बेसिस पर आया है, किसी ने कहीं उसे रेफर तो नहीं करा है हमारे पास, यानी कि एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय ने रेफर करा है, तो सारा कुछ उसका बैकग्राउंड चेक किया जाता है। अगर उसने बोला है कि मैंने पिछली कंपनी में काम किया है तो किया है या नहीं किया, पूरा चेक किया जाता है फ़ोन पर कॉल करके। So that is the reference and background check. उसके बाद अगर हम सेटिस्फाई हो जाते हैं उस पर्सन से, तब हम फिफ्थ नंबर पर उसे सेलेक्ट करते हैं। तो फिफ्थ नंबर आता है हमारा सिलेक्शन, यानी कि अब हमने उस पर्सन को सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद हम उसका लेते हैं मेडिकल एग्जामिनेशन, ठीक है। अब उसका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा कि बंदा फिट तो है ना, कहीं पता चले बीच में ही वो आ, कुछ ना कुछ हरकतें कर डालता है, किसी को चाटे चूटे लगा देता है, तो वो चीज़ें चेक करने के लिए मेडिकल एग्जामिनेशन कराया जाता है ताकि वो मेडिकल फिटनेस उसकी चेक करी जाए। सेवेंथ में अब हम उसे करते हैं जॉब ऑफर। जॉब ऑफर में बेसिकली उसको अपॉइंटमेंट लेटर दिया जाता है, जिसमें डेट मेंशन करी जाती है कि भाई आपकी कौन सी डेट है जब से आपको ज्वाइन करना है। तो जॉब ऑफर करने के बाद उसको एक लास्ट चीज़ जाती है, that is contract of employment.
कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट क्या होता है गाइस? कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट पूरा का पूरा एक, अ, आठ दस पेजेस का होता है, जिसमें सारी उसकी ड्यूटीज़ लिखी होती हैं कि उसको क्या-क्या काम करना है, उसका रिक्रूटमेंट का क्या प्रोस-, मतलब उसका क्या, जब वो छोड़ के जाएगा क्या रहेगा, सैलरी का क्या उसका स्ट्रक्चर रहने वाला है, उसको कैश कितना मिलने वाला है, हाथ में कितना मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें उसकी कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट में लिखी होती है, जहाँ पे सारा, अ, जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी से लेके हर एक इंफॉर्मेशन जो उसके मन में डाउट है वो सारा उसमें लिखा होता है। उसको कितनी छुट्टियाँ मिल सकती हैं एक साल के अंदर, यह सारा इंफॉर्मेशन उसके कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट में लिखा होता है। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस होता है सिलेक्शन का। आई होप आप लोगों को समझ आया होगा, जिसमें हमने टोटल एट स्टेप पढ़े। प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग, ठीक है, जिसमें हमने पहले ही अनफिट लोगों को निकाल दिया, जो फिट लोग थे उनका टेस्ट लिया, टेस्ट में जो पास हुए उनका इंटरव्यू हुआ, इंटरव्यू लेने के बाद हमने उनका बैकग्राउंड एंड रेफरेंस चेक करा, चेक करने के बाद हमने उन्हें सेलेक्ट किया, उनका मेडिकल टेस्ट कराया, फिट निकले मेडिकल टेस्ट में तो जॉब ऑफर करके उनको कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट पकड़ा दिया हाथ में, ठीक है। सो आई होप गाइस आपको ये पार्ट समझ आया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो गाइस अब हम स्टार्ट करते हैं training and development के बारे में। सो आप लोगों को ये तो पता है कि ट्रेनिंग का मतलब क्या होता है। ट्रेनिंग का मतलब होता है कि अपने एम्प्लॉयज़ को ट्रेन करना और उनकी एग्जिस्टिंग नॉलेज को और ज़्यादा इम्प्रूव करना ट्रेनिंग कहलाता है। लेकिन डेवलपमेंट होता है जब हम उन्हें कोई न्यू स्के-, न्यू स्किल सिखाते हैं या कोई न्यू नॉलेज प्रोवाइड करते हैं तो वो डेवलपमेंट कहते हैं। हमेशा ट्रेनिंग जो दी जाती है ना, जो काम आप जानते हो उसको अच्छा बनाने के लिए दी जाती है, इसलिए ये जो होती है ये आपके जॉब ओरिएंटेड होती है। लेकिन डेवलपमेंट की अगर हम बात करें वो हमारे करियर ओरिएंटेड होती है, क्योंकि उसमें हमारा न्यू स्किल का डेवलपमेंट होता है, ठीक है। अब गाइस जो भी training and development हम अपने एम्प्लॉयज़ को प्रोवाइड करते हैं उससे क्या बेनिफिट होते हैं बिजनेस को और एम्प्लॉयज़ को, तो वो सीखते हैं। तो सबसे पहले ऑर्गेनाइजेशन को क्या बेनिफिट होता है, तो सबसे पहले सिस्टमेटिक लर्निंग, यानी कि training and development देने से हमारे जो एम्प्लॉयज़ हैं वो सिस्टमेटिकली चीज़ों को सीख पाते हैं कि बिजनेस में किस तरीके से काम होता है, वो उनको उस चीज़ की नॉलेज मिल जाती है। सेकंड, हायर प्रॉफिट, क्योंकि वो काम अच्छी तरीके से कर पाते हैं तो बिजनेस अब प्रॉफिट पहले से बेहतर कमा पाता है। Third, reduce absenteeism and employee turnover. अब हमारे एम्प्लॉयज़ को जब भी आप ट्रेन करते हो ना, जब आप उनको अच्छे तरीके से ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हो तो उनके मन में एक सेल्फ बिलोंगिंगनेस कंपनी के साथ रहती है कि भाई हम कंपनी से एसोसिएटेड है, हमें काम आता है, तो वो छुट्टियां कम करते हैं, क्योंकि ना काम आने पर ही एम्प्लॉय छुट्टियां ज़्यादा करता है ज़्यादातर, ठीक है, ऐसा ज़रूरी भी नहीं है, बट येस ट्रेनिंग देने से आपके एम्प्लॉय सीख जाते हैं काम को और वो छुट्टियां कम करते हैं। इसके बाद है इक्विप फ्यूचर मैनेजर, क्योंकि training and development में हमारे मैनेजर्स नए स्किल भी सीखते हैं, तो हमारे जो एम्प्लॉयज़ हैं वो मैनेजर रैंक के लिए अपने आप को प्रिपेयर भी करते हैं। उसके बाद है effective response to environment change. तो training and development के थ्रू हम अपने एम्प्लॉयज़ को प्रिपेयर करते हैं कि अगर कोई भी एनवायरनमेंट में चेंज आएगा तो आप लोग उस चीज़ से कॉप अप कर सकते हो। अगर कंप्यूटर में न्यू टेक्नोलॉजी आएगी तो आपको वो भी सिखाई जा रही है, तो आप उस चीज़ से कॉप अप कर सकते हो, आपको जॉब छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। सो, ये तो ऑर्गेनाइजेशन को बेनिफिट होता है, लेकिन एम्प्लॉय को क्या बेनिफिट होता है? देखो, उसको चीज़ें सीखने को मिल रही हैं तो उसका बेटर करियर ऑप्शन उसके सामने खुल जाएंगे, मोर अर्निंग और अच्छा कमा पाएगा, और उसको पता रहेगा कि मेरी वर्थ कितनी है, अब मैं और चीज़ें सीख चुका हूँ तो मेरी वर्थ बढ़ गई है, तो वो कमाई भी अच्छी करेगा। More efficient to handle machine, अगर हमने उसको मशीन से related training and development provide कराई है तो वो मशीन को भी अच्छी तरीके से ऑपरेट कर सकता है। इसके अलावा उसका मोराल जो है वो इंक्रीज रहता है, यानी कि उसमें एक मोटिवेशन की भावना रहती है क्योंकि वो कंपनी के साथ एसोसिएट रहता है। ये तो था गाइस बेनिफिट क्या होता है ऑर्गेनाइजेशन को और एम्प्लॉयज़ को। इसके साथ साथ ट्रेनिंग कितने टाइप की होती है? दो टाइप की हमारी ट्रेनिंग होती है बेसिकली। एक होती है ऑन दी जॉब, जब हम उसे जॉब में रहते हुए ट्रेनिंग देते हैं। एक होती है हमारी off the job training, यानी कि जॉब में जाने से पहले उसको ट्रेनिंग प्रोवाइड करना ऑफ दी जॉब कहलाता है। लेकिन ऑन दी जॉब यानी कि काम के साथ साथ उसे हम ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं। तो अब इन ट्रेनिंग में सबसे पहली जो ट्रेनिंग आती है उसका नाम है अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग। अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग क्या होती है, जिसमें आपने देखा होगा इलेक्ट्रीशियंस वगैरह का जो वर्क होता है, तो जो भी मेन इलेक्ट्रीशियन होता है उसके साथ एक हेल्पर होता है उसका, जिसे हम छोटू कहते हैं, राइट। वो उनके साथ लगा रहता है और उनके साथ साथ काम सीख जाता है। इलेक्ट्रीशियन के केस में ले लो आप, या अगर आप कोई भी कारपेंटर का काम कराते हो तो उन सब केस में उनके साथ एक बंदा रहता है, हेल्पर रहता है, जो उनका उनकी हेल्प करता है, साथ के साथ काम सीखता भी रहता है। तो ये एक टाइप की ट्रेनिंग होती है उस पर्सन के लिए जो साथ के साथ उनके साथ लगा हुआ है छोटू, कि वो काम सीख भी रहा है, काम कर भी रहा है, सीख भी रहा है। तो ये on the job training का पार्ट होता है जिसमें हम उसे काम लर्निंग वाइल डूइंग सिखाते हैं, यानी कि लर्न करो जैसे जैसे करने के साथ, तो लर्निंग वाइल डूइंग कहते हैं इसे, ठीक है। इसके साथ साथ एक होती है गाइस हमारी इंटर्नशिप ट्रेनिंग। इंटर्नशिप ट्रेनिंग आपने देखा होगा जिससे सी ए के केस में होती है कि आप एजुकेशन लेते हो इंस्टीट्यूट से, उसके बाद आप एक कहीं पर भी किसी कंपनी में आप इंटर्न इंटर्नशिप के लिए जाते हो, चाहे वो छः महीने की हो सकती है, एक साल की हो सकती है, वहाँ से आप उसकी प्रैक्टिकल नॉलेज लेके आते हो, right. That is called internship training. इसमें उन्हें एक छोटा सा amount of money, pocket money भी मिलता है जिसे हम स्टाइपेंड कहते हैं। तो ये एक उनकी बहुत एक स्मॉल अमाउंट होता है, और जब वो पूरी तरीके से काम सीख जाते हैं, अपना पूरा कोर्स कंप्लीट कर लेते हैं, तब वो जाके जॉब के लिए अप्लाई करते हैं। इसके साथ साथ गाइस एक आती है हमारी वेस्टिबुल ट्रेनिंग। वेस्टिबुल ट्रेनिंग किसे कहते हैं? वेस्टिबुल की अगर मैं स्पेलिंग बोलूँ तो क्या होती है, सॉरी, Vestibule training. Vestibule training क्या होती है, जिसमें हम एक पर्सन को अगर मेन फैक्ट्री में भेजना है तो उसे पहले एक सेम आइडेंटिकल आइडेंटिकल फैक्ट्री हम बनाते हैं, ठीक है, जहाँ पर हम उसे काम सिखाते हैं। यहाँ पर इक्विपमेंट्स होते हैं, मशीन होती है, और जब वो यहाँ से काम सीख जाता है उसके बाद हम उसे मेन फैक्ट्री में काम पर भेजते हैं। इसे वेस्टिबुल ट्रेनिंग कहते हैं। तो ऐसा क्यों करते हैं हम कि आइडेंटिकल जगह पर उसे काम सिखाते हैं जो कि दूर इस जगह से अलग हटकर जगह होनी चाहिए? ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो मशीन्स है वो हो सकता है कि रिस्की मशीन्स है, हाईटेक मशीन्स हो सकती है। अगर हमने इसे बिना सिखाए भेज दिया तो हो सकता है ये गलतियाँ ज़्यादा करे, इसे ही नुकसान हो जाए। तो इसलिए हम उसे पहले काम सिखाते हैं एक अलग जगह पर, that is called vestibule training. एक हमारी बुक में एक और ट्रेनिंग का नाम दिया है इंडक्शन ट्रेनिंग। तो बेसिकली वो ट्रेनिंग क्या होती है, अपने एम्प्लॉयज़ को एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज़ के साथ जब हम इंट्रोडक्शन कराते हैं तो उसे इंडक्शन ट्रेनिंग कहते हैं। वो कई बुक्स में दिया है, कई बुक्स में नहीं दिया है। सो, ये टाइप की हमारी टोटल ट्रेनिंग होती है। आई होप गाइज आपको ये फुल चैप्टर समझ आया होगा। अगर फिर भी आपके मन में कोई क्वेरी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो, tabita massey मेरी आईडी है, और पूछ सकते हो। Thank you.